Good morning, my dear students. I am sanjesh kirar and I am going to teach you the first chapter of Class-9th of English, that is Bharat Our Land. Bharat Our Land. तो इसमें तीन पैराग्राफ दिए गए हैं। देर आर थ्री पैराग्राफ्स, आप देख सकते हैं। एक पैराग्राफ एट लाइन का है, ऐसे ही करके one two three paragraphs are given here. First paragraph से स्टार्ट होंगे। The mighty Himavant is ours. Mighty मतलब होता है शक्तिशाली, तो माइटी हिमवंत मतलब होता है हिमालय। जो माइटी हिमालय है वो हमारा है, शक्तिशाली हिमालय है वो हमारा है। There is no equal anywhere on the earth. There is no equal, equal means होता है समान, एनीवेयर मतलब कहीं पर भी, कहीं पर भी इस पृथ्वी पर हिमालय के समान कोई दूसरा नहीं है, दूसरा माइटी नहीं है, दूसरा शक्तिशाली नहीं है। किसके समान? हिमालय के समान। सेकंड लाइन हम पढ़ेंगे, the generous Ganga is ours. जो पवित्र उदार गंगा है वो भी हमारी है, जो हमारे भारत देश में बहती है। Which other river can match her grace. अन्य जो नदियाँ हैं उससे मैच नहीं कर सकती, उसकी ग्रेस से, उसकी उदारता से, ग्रेस कृपा से मैच नहीं कर सकती हैं। The sacred Upanishads are ours. जो उपनिषद्स हैं पवित्र, सेक्रेड मीन्स होता है पवित्र, जो पवित्र उपनिष-, उपनिषद्स हैं वो हमारे हैं। आपको पता है कि कितने उपनिषद्स हैं? एक सौ आठ, one hundred eight Upanishads are there, ठीक है, टोटल वो हमारे हैं। What scriptures else to name with them. जो भी स्क्रिप्चर्स और साथ में वो सभी क्या हैं? हमारे हैं, इस इंडिया में हैं। This sunny golden land is ours. ये सनी गोल्डन लैंड भी क्या है? हमारी है। She is peerless, let's praise her. Peerless मतलब होती है बेजोड़, जिसकी तुलना ना की जा सके किसी अन्य चीज़ से। सी यहाँ पर किसको बताया गया है? सी मीन्स भारत, इंडिया को, ठीक है। She is peerless, let's praise her, ठीक है। यह बेजोड़ है, इसकी तुलना नहीं की जा सक-, सकती। It's let's praise हर, आइए हम इसकी प्रशंसा करते हैं। नेक्स्ट पैराग्राफ में देखिए, gallant warriors have lived here. Gallant मतलब होता है महान, वैरियर्स मतलब होता है योद्धा, कि महान योद्धा, महान पुरुष हमारे यहाँ रहे हैं, यहाँ पैदा हुए हैं, जिन्होंने यहाँ जन्म लिया है। Many a sage has sanctifies this land. Sage मतलब होता है साधु, बहुत सारे साधुओं ने यहाँ पैदा हुए हैं और हमारी भूमि को पवित्र किया है, इस इस भारत भूमि को। The divinest music has been heard here, ठीक है, यहाँ दैविक म्यूजिक म्यूजिक सुना जाता है, दैवी संगीत सुना जाता है, सुनाई देता है। And here all auspicious things are found, और यहाँ कीमती सारी सभी प्रकार की कीमती चीज़ें यहाँ पर पाई जाती हैं। Here Brahma knowledge has taken root and the Buddha preached his Dhamma here. यहाँ ब्रह्मा का नॉलेज मिलता है, ठीक है, और यहाँ पर ही बुद्ध ने अपने धम्मा जो धर्म है उसकी प्रीच मतलब होता है एक प्रकार से मार्गदर्शन करना, ठीक है, और प्रीच मीन्स होता है मार्गदर्शन करना या प्रवचन देना, ठीक है। यहाँ पर बुद्ध भगवान ने क्या अपने धर्म का प्रवचन दिया था, ठीक है। Of hoary antiquity is Bharat. Hoary और एंटिक्विटी का मतलब होता है प्राचीन भारत, ठीक है। She is peerless let's praise her, वो सेम सेम लाइन रिपीट होती है यहाँ पर। शी is peerless बेजोड़ है, इसका कोई मेल नहीं है, सबसे अच्छी है, शानदार है। Let's praise हर, आइए हम इसकी प्रशंसा करते हैं। इसके बाद थर्ड एंड लास्ट पैराग्राफ देखिए आप। Danger shall not scare us any longer. Danger मतलब है ये बताया गया है ये चीज़ें हमारे ऊपर प्रभाव नहीं डाल सकती हैं, हमारे इंडिया को हमें ये चीज़ें डरा नहीं सकती हैं। किस क्या क्या चीज़ें हैं वो? Danger shall not scare us any longer, खतरा जो होता है हमें एक भी क्षण हमें डरा नहीं सकता। स्केयर मीन्स होता है डराना। And poverty shall not sear sear our soul, and गरीबी जो होती है वो हमारी आत्माओं को, सीयर मीन्स होता है जलाना, हमारी आत्मा को जला नहीं सकती है। इसके बाद देखिए आप, self interest shan't drive us to meanness. Self interest means होता है स्वार्थ, सेल not मतलब होता है सांट जो लिखा हुआ है सांट को मीन्स होता है सेल not, ठीक है, ये शॉर्ट फॉर्म है। Self interest shall shan't drive us to meanness, self interest है जो स्वार्थ है वो हमें नीचता की तरफ नहीं ले जा सकता। इसके बाद देखिए and cowardly indifference shall cease for ever, और जो डरपोकपन है, जो हमारी कमजोरी है, ठीक है, वो हमें सीज नहीं कर सकती है, जकड़ नहीं सकती है। कहने का तात्पर्य खतरा, गरीबी और स्वार्थ और डरपोकपन जो होता है, डरते हैं लोग, ये हमें सीज नहीं कर सकते, जकड़ नहीं सकते और ये हमें ये चीज़ें डरा नहीं सकती। Here our lands land overflows with milk and honey और हमारे देश में मिल्क और हनी बिल्कुल पर्याप्त है, कोई दिक्कत नहीं है, ओवरफ्लो हो रहा है। And perennial is the supply of fruit and corn. Perennial means होता है पर्याप्त मात्रा है। हमारे देश में फ्रूट एंड कॉर्न पर्याप्त मात्रा में एक्स्ट्रा ही हैं। Ours is the famed Aryan land of Bharat. जैसा कि आप जानते हैं भारत जो है वो किसकी भूमि है? आर्यों की, ठीक है, आर्यन लैंड कहा जाते, कही जाती है। सी पीयरलेस लेट्स प्रेशर, ठीक है, ये बेजोड़ है। सी किसके लिए यूज़ किया गया है? भारत, हमारी मदरलैंड के लिए। लेट्स प्रेशर, आइए हम इसकी तारीफ करते हैं, ठीक है, क्लियर हो गया। The first lesson is cleared, I hope you will have understood very well, ठीक है। बाकी हम अब नेक्स्ट चैप्टर नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करेंगे। खूब पढ़िए आप लोग एंड लेसन फर्स्ट से जो भी डाउट हो then you can clear your doubt. Okay my dear students, all the best, have a nice day, enjoy yourself, thank you.